तो दोस्तों कि आप भी Pi wallet में दोस्तों generate new wallet पर click कर रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पर something went wrong while requesting test Pi from faucet लिखा हुआ आता है दोस्तों अब दोस्तों अगर आप भी wallet create नहीं कर पा रहे हो दोस्तों Pi में तो दोस्तों कैसे आप wallet create कर सकते और यह something went wrong वाली problem कैसे आपको solve करनी है step by step इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ दोस्तों वीडियो आप end तक जरूर से देखते रहे है problem solve हो जाने पर वीडियो को like करकर चैनल को subscribe कर लेना दोस्तों तो सबसे पहले दोस्तों आप को pie के app में आना है दोस्तों और उपर three lines पर click करते हुए दोस्तों यहां पर नीचे आपको एक option देखने को मिलता है दोस्तों कौन सा option है चलिए बताएता हूँ support portal का एक दोस्तों आपको option देखने को मिलता है simple से क्या करना है दोस्तों आपको support portal वाले option पर चले जाना होगा और यहां पर से दोस्तों आपको ब्राउजर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आने के बाद अब दोस्तों यहां पर जैसे ही आप आ जाओगे आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है। नीचे स्कॉल करते हुगा आने के बाद दोस्तों यहा पर आपको एक ऑप्षन देखने को मिलेगा wallet & browser in email request का तो क्या करना है दोस्तों आपको इस option को आपको select करना है wallet & browser वाले को दोस्तों चलिए हम यहा पर से इस option को स्लिक्टウाले यहाँ पर है Since तो email confirmation में आपको अपनी email ID डाल देनी होगी, email ID को डालने के बाद दोस्तों नीचे IP PIE username, यानि कि आपका PIE का जो username है दोस्तों, वो आपको यहाँ पर से enter करना है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर PIE username enter करोगे, नीचे आपको Android और iOS सेलेट करना है, अगर आपका device Android है तो आपको Android सेलेट करना है, या फिर अगर iOS यूज़ कर रहे हो तो iOS बागिया में Android यूज़ कर रहे हैं, तो Android सेलेट करेंगे, यहाँ पर आपको phone model डालना है, दोस्तों phone model आपको पता है दोस्तों आप लिख सकते हो दोस्तों, और नहीं पता है दोस्तों तो आपको क्या करना, अपने mobile की settings में आ जाना है, और settings वाने के बाद about phone पर चले जाना होगा दोस्तों, about phone पर जैसे ही आप जाओगे, आपको दोस्तों वहाँ पर अपने Android version भी देखने को मिलेगा, और वहीं पर दोस्तों आपको आपका phone का model भी देखने को मिलेगा, दोस्तों तो क्या करना है आपको यहाँ पर से phone model और Android version देख लेना, इसके बाद उपर की तरफ आपको phone model यहाँ पर लिखना है, और नीचे जो option आ रहा है यहाँ पर आपको phone का version या कि जो version है आपके phone का वो यहाँ पर लिख देना होगा दोसतों इसके बाद यह flip करने के बाद नीचे आपको scroll करती हुए आना है यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको एक और option नीचे की तरफ देखने को मिलता है यहां पर आपको description, यहां पर, दोस्तों, आपको एक note लिखना है, चलिए में लिखकर बतायता हूं, सबसे बले, Dear Pi Team लिखना है, आपको और इसके आगे, क्या-क्या लिखना है, चलिए बतायता हूं, और आपको दिहान से ब्लकुल वैसा का वैसा लिख लेना है, दोस्तों, य यहाँ पर दोस्तों मैंने लिख लिया है और यहाँ पर देखिए dear pie team I am unable to create new pie wallet तो यहाँ पर इस तरह से लिखने के बाद आगे लिखिए it shows something went wrong please solve this problem इतना आपको लिखना है दोस्तों यह सब लिखने के बाद जो आपने details डाली है दोस्तों वो details के साथ यह notes लिखना है इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे scroll करते हुए आना यह notes से लिखने के बाद चली क्या करना है बतायता हूँ आपको दोस्तों क्या करना है यहां पर से थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है नीचे आप जैसे ही स्क्रॉल करते हुए यहां पर से आओगे आपको दोस्तों एक browse का option देखने को मिलेगा यह देखने को मिल रहा है तो यहां पर आपको क्या करना है दोस्तों यहां पर आपको screenshot लगाना है जो आपको problem आ रहे है यह something went wrong वाली सबसे पहले आप उसका screenshot कीच लेगा दोस्तों आप यहां पर आपको screenshot लगा देना होगा browser में आकर यह करने के बाद दोस्तों पूरी details fill up करने के बाद आपके पास एक send का option देखने को उपलेगा simple से send वाले option पर click करना है दोस्तों जो भी details आपने दोस्तों आप फिल की हैं दोस्तों वो send करते ही दोस्तों पाई network की team के पास पहुच जाएगी इसके बाद दोस्तों वो details को check करेंगी दोस्तों और आपको देखेंगी दोस्तों यहां पर आपके पास जो problem आ रहे है